आज हम अब एक्जाम के बाद जब रिज्यूम कर रहे हैं तो अब हम फर्स्ट एयर के मिस्ट्री पर आएंगे जो क्लास में ले रहा हूं उसमें फर्स्ट एयर का चैप्टर नंबर वन फाइब फॉर स्वरी केमिकल बॉंडिंग सिक्स एकिलिब्रियम और एट कैमिकल कानेटिक्स ही हो चुका है अब जो चैप्टर हमें स्टार्ट करेंगे वह आपके सिन बॉर्ट का चैप्टर फाइव है है जबके फैडरल बॉर्ट का है चैप्टर एक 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 तर्मो केमिस्ट्रिए हुआ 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 चैप्टर जो है वह सिन बॉर्ड में चैप्टर नंबर फाइव फर्स्ट एयर का और फैडरल बॉर्ड में चैप्टर नंबर एलेवन है और चैप्टर का नाम है थर्मो केमिस्ट्री अब देंगे वह कॉंसेप्ट की शुरुवात कहां से होती है बहुत देहान से सुनिएगा देंगा हर प्रोसेश चाहे फिजास हो या कैमिकल प्रॉसेस हो कि हर प्रोसेस के दरान ane energy changes होती है थी कंच चाहे कोई कैमिकल प्रोसेस हो या इस और फिस्कल प्रॉसेश हो fighters को फिजिकल प्रॉसेस मतलब जिसमें कोई चैन्ज नहीं हो रही बट लाइक पानी जो है वो लिक्विट से गैसे स्टेट में कन्वर्ड हो गया थीकि पिटा या कार मूफ कर रही है तो यह चाहे कोई फिजिकल प्रॉसेस हो या कोई कैमिकल प्रॉसेस हो हर प्रॉसेस में एनर्जी चेंज होती है एवरी प्रॉसेस एन्वॉल्व्स कैमिकल चेंज़ ठीकि पिडा हर प्रॉसेस में एनर्जी चेंज होती है चाहे फिजिकल प्रॉसेस हो या फिर क्यामिकल प्रॉसेस और किसी भी किसम की एनर्जी चेंज को स्टडी करना स्टडी ओफ और टाइप्स ओफ एनर्जी चेंज़ इसी भी किसम की एनर्जी चेंज़ को स्टडी करना थर्मो डाइनेमिक्स कहलाता है तो थर्मो डाइनेमिक्स एक बहुत ही बड़ी ब्रांश है साइन्स की उसामा कहा रहे हैं स्क्रीन शो नहीं हो रही बागी स्टूडेंट्स बताईए सबको स्क्रीन शो हो रही है तो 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 किसी भी किसम की एनर्जी चेंज को स्टडी किया जाता है थर्मो डाइनेमिक्स में चाहे फिजिकल प्रॉसस की चेंज हो या केमिकल प्रॉसस में होने वाली एनर्जी चेंज हो हर किसम की एनर्जी चेंज को जिस ब्रांच आफ साइंस में स्टडी किया जाता है वो है थर्मो डाइनेमिक्स लेकिन अगर हम पर्टिकिलर्ली एनर्जी चेंज़ इन केमिकल प्रोसेस की बात करें तो केमिकल प्रोसेस में होने वाली एनर्जी चेंज इस को है। थर्मो किमिस्ट्री में इंक पहली बत यह रखिएगा रख़र के दौरां एनर्जी चेंज होती है चाहे फिजिकल प्रोसेस हो या पहले कीज़िए से यह डाता है फेरमो किशंगर रेक्ष्म की दियुद्र दौरान भाली फैह च्हेंज सकी केमिकल प्रॉसेस यह केमिकल आता है chemistry so what we are going to focus in this chapter is thermocammistry so actually we विल बी डिस्कसिंग दा एनर्जी चेंजज इन क्यामिकल प्रॉसेस अब सबसे पहली बात कि आप सब जानते हो एनर्जी की कई फॉर्म्स होती है कि यहां पर जिस फॉर्म ऑफ एनर्जी की बात हम करेंगे वह है यह कि एक वैसे तो एनर्जी की कई फॉर्म्स होते हैं यहां पर जिस फॉर्म ऑफ एनर्जी की बात हो रही है वह हीट एनि क्यामिकल प्रॉसेस के दौरान एनर्जी चेंजज जो होती है एनर्जी एवाल्व या एब्सॉर्ब जो होती है वह हीट की फॉर्म में होती है इसी विज़ा से यहां हमें जिस फॉर्म ऑफ एनर्जी की बात करनी है वह हीट है पिर एक स्टूडेंट ने साधिया वह कह रही है कि स्क्रीन शो नहीं हो रही जी विटा बागे स्टूडेंट्स बताइए जल्दी से हो रही है शो आप देखें आपके इंदर उदर एक्स्प्लोर तो नहीं कर रहा है जूम को ठीक है तो जिस फॉर्म ऑफ एनर्जी की बात हमें यहां पर करनी है वह हीट और हीट जो है कि जिसे आप थर्मल एनर्जी भी कह सकते हों कि हीट को आप थर्मल एनर्जी भी कह सकते हो लिखने की टेंशन नहीं लीजिएगा यह पूरा काम जाए पीडिएफ के शकल में आपके बास फॉरन लेक्चर के बाद आजाएगा जैसे ही क्लास टेंड होगी यह सारा काम आपके गुरूप पर सेंटर दिये जाएगा लिखने की टेंशन नहीं लें सिवह से समझने पर फोकस करें तो अब यह जो हीट है यह रियक्शन के दरान चेंज क्यों होती है तो एक बड़ा ही एहम कॉंसेप्ट है इसको दियान से समझीएगा कि वही रियक्शन के दरान बॉंड्स इन रियक्टेंज नीट टू बे ब्रोकें रियक्टेंड के मॉलिक्यूल में जो बॉंड्स होते हैं उन्हें टूटना होता है जबके बॉंड्स इन प्रोड़क्ट्स नीट टू भी फॉर्मड रिमेंबर बिटा केमिकल रियक्शन के दौरान रियक्टेंड के मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स में जो बॉंड्स है उन्हें ब्रेक होना है और प्रोड़क्ट के पार्टिकल्स के दर्मियान बॉंड्स फॉर्म होने अब यह बहुत ही बेसिक कॉंसेप्ट है केमिस्ट्री का जो कि आपको पता होना चाहिए कि बॉंड्स फॉर्मेशन बॉंड्स फॉर्मेशन जो है वह एक्जो थर्मिक चेंज है अब बिटा एप्टिट्यूट की क्लास में एक्जो थर्मिक क्या होता है बताने की नीट तो नहीं होने शाहिए न याद रखिए कि बॉंड्स की जो फॉर्मेशन होती है वह एक्जो थर्मेक है यानि बॉन्ड फॉर्मेशन के दरान हीट रिलीज होती है जबके बॉन्ड जो ब्रेक होते है उसमें हीट एब्जॉर्ब होती है तो यह बात जहन में रखिएगा बिटा के बॉन्ड का बनना एक्जो थर्मेक है और बॉन्ड का तूटना एंडो थर्मेक है दूसर करने के लिए हीट एंerजी एबजॉर्ब होती है कि ऑर पी रियक्शन केだऑं क्यूंकि रियक्टन के पार्टिकल के बाव्न बरे visiting और हो रहे आ है इसी वजा से हीट रिलीज वह रहई होगी और आप जो हो रहा होगी इसी वजासे हीट एंटरजी चम और होगी है तो आपको बताएं ना कि हर प्रासेस लान फारी एनर्जी चेंज होती है झाल एक्षण और किसी भी प्रासेस के दौरान किसी भी फॉर्म अशन आपनवी ड्रों केमिस्ट्री ठीक बड़ और थर्मों केमिस्ट्री में चीमिकल रियक्शन्स के दरान जो हीट चेंज होती है जो एनर्जी चीनज होती है वह कौन से फॉर में पिटा हीट न मैंबर वाट वी सी देलिंगार्य इस्टरमल एनर्जी सब्सक्राइब देलें गरे अब सवाल यह है कि reaction के दौरान heat energy change क्यूं होती है तो मैंने आपको बताए बिटा reaction के दौरान reactants में bond break हो रहे है और products के bonds form हो रहे है ठीकि बिटा bond break होने में energy absorb होती है heat और bond form होने के दौरान heat energy evolve या release होती है remember बिटा क्यूंके reaction में bonds break और form हो रहे हैं इसी वजह से रियक्शन के दुरान हीट एनर्जी में चेंज आता है नाओ वाट आर दा यूनिट्स ओफ थर्मल एनर्जी थर्मल एनर्जी के यूनिट्स क्या होते हैं तो आप सब जानते हो कि एसा यूनिट हर फॉर्म आफ एनर्जी का जूल है विज रिप्रेजेंटेट बाई कैपिटल जे और जूल की डेफिनेशन वर्क डन के फॉर्मिला से आती है आप सब जानते विटा वर्क डन क्या होता है फॉर्स इंटू डिस्प्लेस्मेंट तो कहते हैं वाई के अगर किसी ऑबजेक्ट पर वन न्यूटन की फॉर्स लगाकर उसे वन मीटर तक डिस्प्लेस कर दिया जाए अगर किसी ऑबजेक्ट पर वन न्यूटन की फॉर्स लगाकर उसे वन मीटर तक डिस्प्लेस किया जाए तो इसके लिए जितनी एनरजी इस्तेमाल हुई वह क्या होगी वन जूल पिटे डेफिनेशन याद रखेगा एनरजी रिक्वाइट तो मूव एन अब्जेक्ट और पार्टिकल थूर डिस्टेंस ऑफ वन मीटर बाय फोर्स ऑफ वन न्यूटन तो किसी भी ऑब्जेक्ट या पार्टिकल पर अगर एक न्यूटन की फॉर्स लगाकर उसे एक मीटर डिस्प्लेस करना हो तो जितनी एनरजी उसके लिए रिक्वाइड होगी वह क्या कह लाएगी वन जूल जूल इस दा एसाई यूनिट ऑफ एनी फॉर्म अट अज्यू नवाट अल्रेट अल्रेट अनदर कॉमन इनित ऐस क्यालोरी आनदर कॉमन इनित एस क्यालोरी and calorie is the amount of heat required to raise the temperature of water 1 gram of water by 1 degree centigrade so if we want to increase the temperature of 1 gram of water by 1 degree centigrade particularly from 14.5 to 15.5 हो तो वन डिगरी ही रहा है बड़ी थोड़ा सा इसमें समझ लिजेगा कि यह स्पैसिफिसिटी इसकी तो भाई अगर हमें 1 gram water temperature 1 degree centigrade बढ़ाना हो तो उसके लिए जितनी हीट एब्सॉर्ब होगी पानी में उसे हम 1 calorie कहेंगे ठीके बिटे देट हीट विल बी पॉल्ड वन कैलोरी एंड रेमेंबर वन कैलोरी कि इस एक्वल तू पॉर पॉइंट वन एट जूल्स यू नीट तो रिमेंबर दिस कंवर्जन ठीके बड़ा ये कंवर्जन आपने लाजमी याद रखनी है ठीके बड़ी को लिंक करते जाओ तो उसे हम किसमें स्टडी करते हैं थर्मो केमिस्ट्री में ठीके बड़ा केमिकल रियक्शन के दरान जो एनर्जी चेंज होती है वो कौन सी फॉर्म में होती है बड़ा हीट की फॉर्म में और चेंज होती क्यों है क्योंकि रियक्शन के दरान रियक्टेंट के पार्डिकल ब्रोक्क्स के पार्डिकल्स में बॉण्न वेबनेंद com लोते हैं वांट ब्रेक्पोने के लिए एड़ी एबजॉर्ब ती है और वांट वहते हुए एनर्जी मीनेद्र सब्सक्राइब मौता ओप बट पर्टिक्लरली हीट को एक्स्प्रेस करने का असान तरीक है वर्क डन ठीके बिटा फोर्स इंटो डिस्प्लेस्मेंट आपको बताया कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट या पार्टिकल पर वन यूटन की फोर्स लगाकर वन मीटर उसे डिस्प्लेस करा दें तो जितनी एनर सब्सक्राइब इस इक वर्ट फोर पॉर पॉंट वान एट फोर जूल बैटे यहां तक की बाद सब को अच्छे से जल्दी से बता दीजेगा आप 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 कि इंपॉर्डंट टर्म्ज अब दिए थर्मो डाइनेमिक्स और थर्मो केमिस्ट्री को स्टडी करने के लिए आपको कुछ ट्रमिनॉलोजी का पता होना बहुत जरूरी है जर्बर ठॉ तो के अगर आपको कि टर्मिनॉलोजी बता है तो आप इसको नहीं सिटरी करपाऊगे और आपको डिन नीजी पता तो आप इसको इसनिकर पाओगे country और सबसे पहली कि पिए कि इसमें कौन से होती है सीस्टम सबसे पहली डॉर्म यह मенно होती है हो है सिस्टम स्ञव्ट इस सिस्टम कि पार्ट और यूनिवर्स विच इस अदर स्टडी ब्राडर कॉंसेप्ट में इस पूरे यूनिवर्स में मौजूद कोई वी चीज इस यूनिवर्स का कोई वी पार्ट जिसे हम स्कड़ी कर रहे हैं वो क्या कहलाता है सिस्टम अब जाहरे बड़ा थर्मो डाइनेमिक्स के लिहाद से देखोगे तो उसमें तो हर प्रॉसेस आ जाएगा यहां पर हमें फोकस किस पर रखना है केमिकल प्रॉसेस उस पर थर्मो केमिस्ट्री पर अगर आप एक बीकर में लाइम स्टोन तो यानि के कैल्शम कार्बोनेट और एक सी एल के रियक्शन को स्टड़ी कर रहे हो तो बस यही क्या होगा सिस्टम तो बस आप जिसको भी स्टड़ी कर रहे हो वो सिस्टम अगर आपने एक बीकर में कैल्शम कार्बोनेट डाला और उस पर एक सी एल डाला और आप उसका रियक्शन स्टड़ी कर रहे हो तो बस वही सिस्टम है ठीक अभी तो याद रखेगा कि इस पूरी युनिवर्स में मौझूद कोई भी चीज जिसे आप स्टड़ी कर रहे हो वो सिस्टम कहलाता है पर्टिक्लरली केमिस्ट्री में रियक्टेंट सिस्टम होता है ठीकिए बीड़ा पर्टिक्लरली तो यह क्या कहलाएगा सिस्टम कहलाएगा अब आपको यह पता है सिस्टम की टाइप्स होती है और वो टाइप्स क्या है ओपिन लोजड अट इसो लेटेड है कीी बेध एी और ज स्टम को मुझ आएगा स्टम इसोलेट स्टम Dv disaster what is open system what is close system and what is isolated system you all know that अब हम इने डिफाइन कैसे करते हैं कि हम इने डिफाइन करते हैं अब आउट देयर अबनान इने लिफगे ल स्टेवित्से करते हैं इने लिफग केल्ण लि अविगे हैं आरे रो अबाइन आरिफ लुग अ्या टेने लिफाइन गाइन इन आरिफ लिफ्सarpूडूड. can be transferred if matter and energy both can be transferred between the system and surroundings the system is said to be open similarly if only energy can be transferred between the system and surroundings the system is considered to be closed and if neither matter nor energy can be transferred the system is said to be isolated तो अगर एक सिस्टम में से मैटर और एनरजी दोनों ट्रांस्फर हो सकते हैं यानि सिस्टम से निगल के बाहर सरांडिंग्स में भी जा सकते हैं और सरांडिंग्स सिस्टम सिस्टम या सकते हैं तो एसा सिस्टम open एक जिसा एक चाय का कप है जिसमें गरम गरम चाय है अब उसमेंसे दुआ निकल दा है दुआ क्या होता है वाटर वेपर्स वाटर वेपर्स क्या है मैटर और वो चाय कुछ देर में ठंडी हो जाएगी इनर्जी भी बाहर चली गई तो चाय का कप एक ऐसा सिस्टम है जिसमें से मैटर और एनर्जी दोनों ही ट्रांसफर हो रही ह अब मैटर का ट्रांसफर रुख जाएगा अब एनर्जी अभी भी ट्रांसफर हो सकती है विकॉस चाय थंडी तो अभी भी हो जाएगी तो अगर आपने चाय के कप के ऊपर लिड रखके उसे कवर कर दिया तो अब ऐसा सिस्टम बन गया जिसमें से एनर्जी तो ट्रांसफ जितनी देर तक गरम है वी कैन अजीओं दिस नॉट पर्फेक्ट बट्री एजूम एट इस पर्फेक्ली आइसो लेटेट टीव ड़ा पर्फेक्ट्ली आइसोलेटिट कोई सिस्टम नहीं होता वी केन अजीओं कि जितनी देर तक चाय थर्मॉस में हैं इस पूरे यूनिवर्स में मौजूद कोई भी चीज हम जिसे स्टडी कर रहे हैं या हम जिस पर फोकस कर रहे हैं थर्मो डायमिक्स के लिहाज से वह क्या है सिस्टम बट्रिफरिबली इन केमिस्ट्री इन थर्मो केमिस्ट्री थे सिस्टम्स आर्ड रियक्टेंट्स देटार बींग में इन वैसल टू कैरी आउट रियक्शन सो इस रियक्शन में गैस बनेगी चलो ओपिन क्लोस को मैं इस तरह से भी एक्स्प्रेंट कर देता हूं कि अगर आपने एक वैसल लिया और उसमें लाइम स्टोन और एचल को मिक्स किया विटा आपको पता है लाइम स्टोन केल्शम कार्बोनेट है और यह बात कई बार हो चुकी है कि इफ देर इस कार्बोनेट आइन प्रेजेंट इन फॉर्मिला and the reaction is being carried out with an acid so carbon dioxide will always be formed you all know this if we leave the container open the carbon dioxide gas will escape and if the gas escapes the matter escapes and if the matter can escape the system is open but if we place a cork at the mouth of the vessel if you remember nine class में करते थे अगर हम उसको ऐसे close कर देंगे जो अंदर जो गैस बन रही है वो निकल ना सके तो वो सिस्टम कैसा हो जाएगा close अधिके ना तो बिटा यह आपको केमिस्ट्री के हवाले से फर्स्ट एयर तक आपको यह जैनरली ही बताया जाता है लेकिन अभी यह सब कुछ आपको केमिस्ट्री के हवाले से बहुत क्लेरली पता होना चाहिए छी कि बटा यहां तक कि बात सबको लेगा रहे अच्छी तरह से लेगा रहे जल्दी से बताएगा बिटा अगर आप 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 झाल झाल जी असने बताता हूं यह बात तो हमेशा से इसी तरह से एक्स्प्लेइन कर दी जाती है चाहेगा कप चाहेगा कप जो के इस गुड़ एक्जाम्पल एज वैल इस सिंपल एक्जाम्पल एक्शली यहां पर बिटा आपको फोकस करना है केमिस्ट्री से रिलेटेड अगर आपने एक फ्लास्क लिया वह नाइन में एक्सपेरिमेंट करते तो राउंड बॉटम फ्लास्क वगएरा होता था उस फ्लास्क में आपने मार्वल चिप्स बरे मार्वल चिप्स पर आपने एच्प लगा के सील कर दिया तो अब जब रियक्शन होगा गैस बनेगी that gas won't leave the system because system is what is inside the flask is it or not I told you that as far as the thermochemistry is concerned system is basically the mixture of reactants in which the reaction is taking place so if the mixture is in the flask so that flask is a system and if we close the system by placing a cork over the mouth gas cannot be able to escape and if the matter won't be able to escape the system it become is closed so you need to remember the examples related to chemistry not just chai kakap that can help you as well but यहां पर आपको थोड़ा था chemistry से related रहना है ठीक है भाई इसनेन इस टोके कार्बोनेट है इसमें केल्सिम कार्बोनेट में दो एसेट से रियक्ट करा रहे हो तो अब्वियूसली कावन डाक्साइड वाटर बनेगा यह यह और बोला था मैंना अजब दो टर्म्स और हैं जो के बिल्कुल भी टाइम टेकिंग नहीं है गभी कि सरांडिंग्ग कार्बोनेट और अध्यक्सियल का मिक्स्चर सिस्टम है तो इसके इर्द गिर्द जो कुछ भी एफ लास्की वॉल है उसके बाहर एर वह सब कुछ क्या होगा इसकी सरांडिंग्ग्स and boundary that separates system and surroundings okay so this meeting is going to end soon बिटा मैं इसको यही एंड कर रहा हूं और foreign without any pause without any gap I am restarting the meeting so you will have five seconds after the meeting is ended to rejoin the meeting okay ठीके पिटा मैं एंड कर रहा हूं पांट सेकंड में आपको दोबारा जोइन कर मैं वापिस उसी लिंक से जो लिंक आपको दिया गया है